Hey, hi, how are you? I'm your friend RJ once again with you with the new session of vocabulary from the Hindu. चलिए बेटा शुरू करते हैं आज की इस Vocab के सेशन को, जहां मैं आपका दोस्त आरजे हमेशा आपके लिए The Hindu की vocabulary को सिंप्लीफाइड वे में लेके आता हूं। आज हमारे पास में जो सबसे पहला वर्ड होने वाला है वो है बेटा इरोड। अब इरोड की अगर हम लोग बात करना चाहें, E R O D E, erode आपके पास में वर्ब की कैटेगरी का एक वर्ड है। अब अगर हम लोग इसमें बात करना चाहें तो इसका मतलब होता है कोई चीज में आपके पास में स्लाइटली अगर वहां पर डिक्रीजमेंट आपको देखने को मिल रहा है, कोई चीज कट, कोई चीज का कटाव हो रहा है, वहां पर घट रही है, वो चीज कम हो रही है डे बाय डे, तो उस कंडीशन में हम लोग कह सकते हैं कि वहां पर इरोड हो रहा है। इसको आप लोग इरोजन से भी समझ सकते हो। इरोजन मतलब जो मृदा का अपरदन होता है, पानी जब समुद्र वगैरह या नदी कोई होती है वहां पर उस पानी, उसके पानी के साथ में वो जो मिट्टी है वो साथ में बहती हुई चली जाती है और वहां पर कटाव होता जाता है, तो उसको भी हम लोग कह सकते हैं काइंड ऑफ that thing. तो यहाँ पर सेम टू सेम आप देखो, पहले ये मिट्टी रही होगी, फिर ये नीचे ढहती गई, ढहती गई, ढहती गई और यहाँ से कम होती गई, तो ये जो पहाड़ था वो कम होता गया साथ के साथ ही। Wear away, corrode, dissolve, weather, deteriorate, abrade, decompose, undermine, cripple. ठीक है, क्रिपल मतलब कम हो रहा है वहां पर। वीकन आपके पास में, ब्रेक डाउन आपके पास में। अच्छा, ब्रेक डाउन की अगर हम लोग बात करें तो ब्रेक डाउन किसी में मैकेनिकल कोई अगर मेलफंक्शन होता है तो उसके लिए भी हम लोग यूज कर सकते हैं। My car has broken down, अगर इस कंडीशन में मैं बोल रहा हूं वहां पर कि my car has broken down, तो कार क्या हो गई, खराब हो गई, उसमें उसके मैकेनिकल पार्ट में कोई दिक्कत आ गई है, तो उसके लिए भी हम लोग ये वर्ड यूज करते हैं। ये काइंड ऑफ फ्रेजल वर्ब है जहां पर आपके पास में एक मेन वर्ब और एक प्रपोजिशन मिलके आपके पास में फ्रेजल वर्ब बनाता है। तो ये आपके पास में फ्रेज था, ठीक है, ठीक है। Crumble, wear down, rust, rust. अब कहीं पर किसी में अगर रस्टिंग हो जाती है, जंग लग जाता है, तो डे बाय डे वो उसकी उस पर्टिकुलर एंटिटी की लाइफ धीरे धीरे खत्म होती जाती है। जो भी वहां पर वो टूल होता है या कुछ भी अगर वो चीज़ होती है तो उसकी लाइफ दिन ब दिन कम होती जाएगी। ग्राउ आपके पास में है और विदर आपके पास में। ऑपोजिट क्या होगा, डे बाय डे उसमें इंक्रीजमेंट हो रहा है, बूस्टअप हो रही है, वो चीज़ बढ़ रही है, तो उस कंडीशन में वो उसका ऑपोजिट होगा। वहां पर हम उसको बिल्ड कर रहे हैं, स्ट्रेंथन कर रहे हैं, फोर्टिफाई कर रहे हैं, कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, प्रिजर्व कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अपहोल्ड कर रहे हैं और इवन मेंटेन कर रहे हैं। ये भी एक उसका पॉसिबल मीनिंग हो सकता है। तो ये सारे के सारे वर्ड आपके पास में ऑपोजिट थे, किसके लिए, इरोड के लिए। और इरोड के जो सिमिलर वर्ड थे वो ये सारे के सारे आपके पास वर्ड थे। I hope clear हुआ बेटा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। The next word we have डेप्रिवेशन, डेप्रिवेशन अगर हम लोग बात करना चाहें, आपको कोई नुकसान होता है, कोई लॉस आपने किया है वहां पर, जैसे कोई शेयर मार्केट में था और दिन भर ट्रेडिंग करता रहता था और हुआ क्या कि एक दिन उसका सारा पोर्टफोलियो माइनस में चला गया, रेड हो गया पूरा, इस तरीके से एकदम से नीचे आ गया। तो अब ये जो कंडीशन हुई उसके साथ में क्या हो गया, उसका नुकसान हो गया। जो वो प्रॉफिट में चल रहा था अब वहीं पर उसके पास क्या हो गया है, लॉस हो गया उस चीज के लिए। तो लॉस का ऑपोजिट क्या होगा आपके पास में, प्रॉफिट। ठीक, तो the state of being kept from processing, enjoying और यूजिंग समथिंग, तो वो आपके पास डेप्रिवेशन होगा। और उस चीज में आपके पास क्या हो गई है, लेक हो गई है, उस चीज को आप एंजॉय नहीं कर पा रहे हो, दुखी हो रहे हो उस चीज की, आपको कमी फील हो रही है, एब्सेंस वहां पर आपको फील हो रही है, वांट उसको आप चाहते हो, deficiency, privation, need, scarcity. Scarcity का मतलब क्या होता है, कमी तो होगा। ठीक है, डिस्टिट्यूशन आपके पास होगा, शॉर्टेज होगा, पॉवर्टी होगा, डिस्पोजिशन आपके पास में होगा, हार्डशिप होगा आपके पास में, सारे के सारे वर्ड आपके पास में डेप्रिवेशन के सिमिलर वर्ड है। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। अब चलिए इसके ऑपोजिट क्या होंगे, जहां पर आपके पास एक जगह लॉस हो रहा था तो उसका ऑपोजिट क्या होगा, आपने कुछ काम किया उसमें आपको नुकसान हो गया, लेकिन हो सकता है अगले दिन आपको दुगना फायदा हो गया, तो दुगना फायदा हो गया मतलब आपको वहां पर आपके पास में वो चीज प्रॉफिट के रूप में आ गई है, तो प्रॉफिट हो गया। वेल्थ, वेलबींग आपका, सेटिस्फेक्शन, एक्सेस अमाउंट में आपको मिल गया, फुलफिलमेंट, प्लेंटी, एफ्लुएंस आपके पास में हो गया और अबंडेंस आपके पास में, उसी के लिए हम लोग कह सकते हैं कि एक वर्ड हो सकता है। तो ये सारे वर्ड आपके पास में डेप्रिवेशन के ऑपोजिट हो गए बेटा। आई होप क्लियर हो गया। अब चलते हैं हम लोग अगले वर्ड पे। There is a word defy. अच्छा, डेप्रिवेशन में ए टी आई ओ एन लगा था तो टी आई ओ एन अगर किसी वर्ड में लगता है तो वो आपके पास क्या होता है, नाउन की कैटेगरी का वर्ड है, तो वो आपके पास नाउन था। यहाँ पर आपके पास में वर्ड लगा था डिफाई। डिफाई का मतलब होता है कि जिसका विरोध करना, उसको अपोज करना, हम लोग कह सकते हैं कि उसको आप अपोज कर रहे हो। ठीक है, to refuse to obey somebody और समथिंग। देखो ये प्यारी सी बच्ची क्या कर रही है, नहीं आपकी बात नहीं मानूंगी, कुछ भी कर लो। ठीक, तो क्या कर रही है ये, डिफाई कर रही है, विरोध कर रही है, सामना कर रही है, यानी कन्फ्रंट करना भी हम लोग कह सकते हैं इसको, चैलेंज करना, रेजिस्ट करना। कुछ भी हुआ है उसको चैलेंज किया है, जो मानना चाहिए था नहीं मान रहे हैं, एक तरीके से हम लोग उसको अपोज कर रहे हैं, कन्फ्रंट कर रहे हैं, डिसओबे कर रहे हैं, डिसओबे कर रहे हैं, विदस्टैंड हुआ है, रेबल हुआ है, इग्नोर हुआ है बेटा। Deter, brave, content, face, confront, front, stand up to और टैकल। आप सिचुएशन को कर रहे हो तो ये सारे के सारे आ, मेरा ख्याल है कि सिंपल वर्ड था, इजीली आपको ध्यान भी रह जाएगा, तो हम लोग कह सकते हैं कि आसानी से याद रहेगा। ऑपोजिट क्या होगा, आपने बात को मान लिया है, ओबे, सबमिट, अपने आप को सरेंडर किया है तो सरेंडर करना भी एक पॉसिबल उसका मीनिंग हो सकता है। कंफर्म, यील्ड, यील्ड बस हाँ उसका रिजल्ट निकल के आ गया है। कंप्लाई हुआ, एक्विसेस वहां पर हुआ है, या फिर आप उसके सामने झुक गए, वो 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 वाला नहीं है यहाँ पर, वो तीर बाण वाला नहीं है बेटा, ऐसे किसी के सामने झुक गए, यानी कि आप उनके ऑर्डर को, उनके कमांड को आप मान रहे हो, तो इसका मतलब है अपना अपना कंसर्न दे रहे हो, एक्सेप्टेंस दे रहे हो वहां पर। The next word कंसीड, कंसीड भी आपके पास में कंसेंट का एक सिमिलर वर्ड है, ठीक है। आप किसी को एडमिट कर रहे हो, एक्नॉलेज कर रहे हो, ग्रांट कर रहे हो। To admit that something is true although you do not want to, आप नहीं चाहते हो कि ऐसा हो लेकिन आपको मानना पड़े। अब ये इनकी बॉस है, आपको पता है कि भाई कोई मतलब नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी इनको मानना पड़ेगा दोनों को इनकी बात। तो उस कंडीशन में हम लोग कह सकते हैं कि इनको कंसीड करना पड़ेगा। कंसीड आपके पास में एक वर्ब का कैटेगरी हो जाएगा। Confess, yield, surrender, allow, recognise, accept, avow, concur, relinquish, cede, abandon और रिकॉग्नाइज या फिर रिलेंट वहां पर होगा। ऑपोजिट देखना चाहें, जिस चीज को आप नहीं मानो डिनाई कर दो, तो deny, contest, resist, refuse, reject, withhold, dispute या फिर जिस बात पे आप डिसएग्री हो रहे हो, तो वो सारे के सारे वर्ड आपके पास पे कंसीड के ऑपोजिट हो जाएंगे। और किसी बात को आप मान लेते हो तो आपने वहां पर वो जो सारे वर्ड रखे हैं वो कंसीड के सिमिलर वर्ड में रखे हुए। स्टेडफास्ट अच्छा वर्ड है और आप इस वर्ड को यूज करोगे अपनी डे टू डे कम्युनिकेशन में तो मुझे अच्छा लगेगा। स्टेडफास्ट होता है कोई ऐसा इंसान या कोई ऐसी चीज जो लगातार निरंतर बढ़ता रहता है, फेथफुल एंड लॉयल, चाहे कुछ भी हो जाए मैं तेरे साथ खड़ा हूं, अटल, फेथफुल है, लॉयल है, not changing in your attitudes और एम्स। आप अपना रास्ता नहीं बदलते हो, जहां जाना है वहां जाना है, चाहे किसी भी कीमत पे जाना है पर जाना है। तो आपके पास में ये देखो तूफान आ रखा है लेकिन भैया डट के खड़ा हुआ है, तो इनका डिटर्मिनेशन वहां पर दिख रहा है, इनका डेडिकेशन वहां पर दिख रहा है। यही सेम डेडिकेशन आप अपनी पढ़ाई में भी लगाओ तो जीवन में मजा आ जाए भैया। फिर कौन सी जॉब ऐसी होगी जिसको आप ग्रैब नहीं कर सकते, जिसमें आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे? ऐसा कोई जॉब नहीं होगा जिसमें, जिसके एग्जाम को आप क्वालिफाई नहीं कर पाओ बेटा। तो आपको भी कैसा बनना है, स्टेडफास्ट बनना है, काइंड ऑफ आपके पास एडजेक्टिव हो जाएगा ये, ठीक है। रेजोल्यूट, अनवेवरिंग, जो किसी चीज से समझौता नहीं करता है उसको बोलते हैं अनवेवरिंग, जिसमें कोई माफी नहीं है। फर्म, कांस्टेंट है, डिटरमाइंड है, अनयील्डिंग है, टेनेशियस है आपके पास में, परसिस्टेंट है, रिलायबल है। और ये एक वर्ड हम लोग कहीं पर जो फेथफुल होता है, लॉयल होता है, उसके लिए भी यूज करते हैं। जैसे हम्म, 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 आपने बाहुबली मूवी देखी हो, उसमें कटप्पा को देखा हो तो कटप्पा कैसा था? वो अटल था, निरंतर था, स्टेडफास्ट था, मतलब कंप्लीटली लॉयल व्यक्ति था, ठीक है। डेडिकेटेड, स्टडी, स्टंच आपके पास में वर्ड है, डिवोटेड, एंड्यूरिंग, लॉयल आपके पास वर्ड हो गए। ऑपोजिट क्या होगा? जो इजीली हार मान लेता है, ब्रेकेबल है, फिकल है, अनफेथफुल है, जिसके ऊपर विश्वास नहीं कर सकते, इनकॉन्स्टेंट है, अनफेथफुल है आपके पास में, वैसिलेटिंग आपके पास में है, वेवरिंग है, जो समझौता कर लेगा वहां पर चीजों में, अनस्टडी है, चेंजेबल है और कैप्रिशियस है। तो ये सारे के सारे वर्ड, ये कैप्रिशियस को भी ध्यान रखें भैया आप लोग। कैप्रिशियस, O U S, O U S जिनमें भी लगते हैं वो हमेशा एडजेक्टिव की कैटेगरी होती है, किसी ना किसी की क्वालिटी बताएगा।
असर्शन, फिर वापस एक और वर्ड आया है जिसमें टी आई ओ एन लगा है। अगर टी आई ओ एन लगा है माने क्या होगा कि ये आपके पास में कैटेगरी है। काई की कैटेगरी है भैया? नाउन की कैटेगरी है रे। कोई कथन आप बोलते हो, कोई दावा करते हो, किसी बात का क्लेम करते हो, तो वो आपके पास असर्शन होता है। Statement that say you strongly believe that something is true. किसी बात पे आप अपनी जोर देके बोलते हो, कोई बात को, किसी को क्लेम करते हो, एलिगेशंस हो सकते हैं कि वो उस बात को बोलते हो कि आपका बिलीव है, प्रूफ नहीं है उस चीज का कोई भी, लेकिन आपका बिलीव है उस चीज की कि ये ऐसे होता है तो ऐसे होता है। आप अपना डिक्लेरेशन दे रहे हो, प्रोनाउंसमेंट दे रहे हो, स्टेटमेंट, क्लेम, प्रोक्लेमेशन वहां पर दिखा रहे हो, अवोवल दिखा रहे हो, अफर्मेशन दिखा रहे हो, असर्शन होता है, एक्सप्रेशन होता है, अजरवेशन आपके पास में होता है, प्रोनाउंसिएशन होता है, टेस्टिमोनी, अवेयरमेंट आपके पास में, कंफर्मेशन हो गया, प्रोफेशन हो जाएगा। ऑपोजिट क्या होगा? अगर ऑपोजिट की हम लोग बात करना चाहें तो ऑपोजिट जो जिस चीज में आप अपनी स्वीकृति दे रहे थे या जिस चीज के लिए आप बोल रहे थे उसको लेके आपने मना कर दिया, बोल दिया कि नहीं मैंने तो कब कहा ऐसा, तो ये चीज आपके पास क्या हो जाएगी? डिनाइल, डिसअवेबल, यानी कि उसको लेके आपने वादा खिलाफी करी है। रिफ्यूटेशन, कॉन्ट्रडिक्शन, डिस्क्लेमर, रिफ्यूडिएशन, डिसअप्रूवल और रिजेक्शन आपके पास एक और वर्ड हो जाएगा। आई होप इन चीजों को आप समझे हो। चलिएगा एक और वर्ड पे हम लोग चलें, ट्रेजेक्ट्री। अगर आपको याद हो तो ट्रेजेक्ट्री वर्ड हम लोग पहले भी देख चुके हैं। ये आपके पास फिजिक्स का एक कहीं ना कहीं एक टॉपिक है। तो ट्रेजेक्ट्री वहां पर आता है जिसमें आप प्रक्षेप पथ, मतलब कोई आपके पास एक कर्व पाथ होता है, कर्व रास्ता होता है, उसको लेकर आपने पहले से कैलकुलेशन की हुई होती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं trajectory. The path of an object that has been fired, जिस पे आपने उस चीज को चार्ज किया है, हिट और थ्रोन इनटू द एयर, कि ये इस मोशन में यहां पर जाएगा। तो वक्र रेखा, काइंड ऑफ वक्र रेखा, यानी कि कर्व पाथ भी हम लोग बोल सकते हैं। Path, course, route, track, orbit, movement, flight, motion, route, route कहना ज्यादा ठीक रहेगा उस चीज के लिए। ऑपोजिट क्या होगा इसका? मेरा ख्याल है ऑपोजिट तो होना नहीं चाहिए, तो फिर रुक जाओ वहां से। अच्छा, तो स्टैंड स्टिल, स्टेगनेशन आपके पास में है, इनएक्टिविटी, हॉल्ट, इमोबिलिटी, फिक्सिटी, रेस्ट और स्टिलनेस आपके पास वर्ड हो जाएंगे। आई होप बेटा ये सारे के सारे वर्ड आपको अच्छे लगे हों और समझ में भी आए हों, और समझ में आए हों तो please give a thumbs up for the video. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Tata, bye, good night, have a great day. और अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट भी करिएगा ताकि मुझे अच्छा लगे। Bye bye, see you.